इस शूष की लिए गुड़ का प्रियोंम M 7 Q d में थोड़ा सा पानी मेला करके यदि थोड़ा स्वांठ मिला करके एकि उसको पिला दिया जाए तो तूरंत लाव होता है यहां स्थृष थोड़ा पानी और इसे थोड़ा सोट, कि हिच्की के लिए अधूत प्रयोग है, और ज्यादा हिच्की आ रही हो न, क्या करें उसको थोड़ा चान लीजिए, सोट और गुड के पाने को चान करें, थोड़ा सा चार-चार बुन नाक में भी टपका दीजिए, तो उससे एकदम तथकार हिच्की म स्ट्रेस की बात बता दीजिए, जैसे तो तुरंत हिस्टी बंद हो जाती है, बच्च्पन मुझे याद है, हमको एक बार भानत हिस्टी आ रही थी, किसे ने का सुनो, तुमने मेरे स्कूल के हमारे साइपाइड इसा उसको पढ़ता था, उसने का, तुमने मेरी जहना, मेर पैंसिल और मेरी कॉपी चुरवाई है, मैंने का भई मैंने तो चोरी करी नहीं, तुमने चोरी किया, तो मैं इतना स्ट्रेस में आ गया, इतने परेशान हो गया, मैंने का भई नहीं, मैं तो ऐसा करता ही नहीं हूँ, जब दो तीन बार मैं करता रहा हूँ, उसने का नहीं, life को कफ का बिमारी है गुड को आसे जो पुराना हुटा है उसको औशट में भाहती लापकारी माना गया है तो जितना पूराना गुढ होता है औशट ही गुणí से परई पुराना गुढ करने के लिए आप प्या करना है गुड को थेक वर्तमान में आप रखिए काज की वर्तन में रखिए जिससे कि वहां उसकी किसी भी तरह से पदार्था का प्रतिशक होता है इसमें जली अंत नहीं है तो यह कभी खराब होगा नहीं थोड़ा सा बरसाथ के मौसम में तरह गुड पीघल जाता है पिघल दे लगता है पर वर्तमान में रखेंगे पीघल कर भी यह जम जाएगा परन्तों यह कभी नुकसान इस तरह से कीडा होगा इसम लिखा है आयरुवित के अंदर गुड में थोड़ा सरसों का तेल मिलातर के दी स्वांस के रोगियों को दिया जाए तो वो बोले कि लाव होता है जिसे दिहारोगर में बंगाल में कच्छा सरसों का तेल खाने का रिवाज है वहां पर लिटी चोखा लेते हैं या फिर वो सरस का तेल भी शुद्ध होना जरूरी है गुड तो आपके पास शुद्ध आ लिया तो फिर भी तेल भी शुद्ध होना जरूरी है तो वह बहुत ही लाब करेगा आपके स्वास रोगों में भी तो आपके स्वास